स्कूल मैनेजमेंट की क्लास में आप सभी साथियों का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों, हम यूनिट नंबर एक के अंतर्गत हम पढ़ रहे हैं शैक्षिक प्रबंध और आज हम बात करेंगे शैक्षिक प्रबंध का विकास। हमने पूर्व के वीडियो में पढ़ा है परंपरागत युग और परंपरागत युग है जो 1900 से 1935 तक चला, उसके बारे में विस्तृत चर्चा हमने पूर्व के वीडियो में कर ली। आप अगर नए हैं चैनल पे तो आप उस वीडियो को जरूर देखें। आज हम बात करेंगे नव परंपरावादी युग 1935 से 1950 तक जो चला उसके बारे में। इस कालखंड में जो महत्वपूर्ण महाशय हुए, जो महत्वपूर्ण विद्वान हुए, जिन्होंने अपनी अपनी बातें रखी, उन बातों को हम आप तक लेकर के आएंगे। इसके अंतर्गत आज हम इसके ऊपर चर्चा करेंगे और अब फिर बाद में आता है आधुनिक विचारधारा युग 1950 से वर्तमान तक, उसको हम बाद की वीडियो में देखेंगे। दोस्तों, नव परंपरा नव परंपरावादी जो युग है, new classical new classical era, जो 1935 से 1950 तक चला, और ये जो मुद्दा है इसके अंतर्गत नवीन मानवीय पहलुओं पर ज़्यादा ध्यान दिया गया। दोस्तों, इसके अंतर्गत नाम आता है पहला जॉर्ज एल्टन मेयो। एक तो मेयो कॉलेज भी है अजमेर में, है ना, हालांकि वो कॉलेज नहीं है, स्कूल है, पर उसका नाम आ, मेयो कॉलेज ही है, ठीक है। और ये प्रश्न भी आया हुआ है रीट में। जो जॉर्ज एल्टन मेयो है दोस्तों, और इसने हॉर्थन प्रयोगों पर अपना हाथ आजमाया। हॉर्थन प्रयोगों का सर्वप्रथम जो प्रयोग किया है, हॉर्थन प्रयोगों के लिए इनका नाम जाना जाता है। किसका? जॉर्ज एल्टन मेयो को। प्रश्न सीधा सा बनेगा, हॉर्थन प्रयोगों का सर्वप्रथम जो विशद व्याख्या किसने प्रतिपादित की या किसने विचारधारा रखी, तो सीधा सा नाम आएगा जॉर्ज एल्टन मेयो। और इन्होंने मानवीय संबंध विचारधारा को जन्म दिया। किसको जन्म दिया? जो मानव के साथ में जो संबंध बनते हैं, मानवीय संबंध की जो विचारधारा है कि भाई एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के बीच में संबंध बनने चाहिए, रिश्ते बनने चाहिए, उस विचारधारा का जो प्रयोग है सबसे पहले मेयो साहब ने किया, विचारधारा। ठीक है दोस्तों, लिखने में कई बार भूल से, है ना, त्रुटिवश कुछ हो जाता है तो उसको दिल पे मत लेना, आप समझदार हैं। जॉर्ज एल्टन मेयो ये महत्वपूर्ण है। दूसरा नाम आता है इसके साथ ही इसी काल में नव परंपरावादी युग में मेरी पार्कर फॉलेट। मेरी, ये सभी के सभी एग्ज़ाम हमारे जो होते थे भाटिया आश्रम के टेस्ट, उसके अंतर्गत आ चुके हैं। Mary Parker Follett, Mary Parker Follett. दोस्तों ये वीडियो आपके लिए सच में कहूँ तो फर्स्टग्रेड के लिए बहुत काम आएंगे अगर आप इसको मन लगा करके देखते हैं और मन लगा करके इसके अगर नोट्स बना लेते हैं। इन्होंने मानवीय संबंध विचारधारा का तो प्रयोग किसने किया है? एल्टन मेयो साहब ने। और मेरी पार्कर फॉलेट ने किसका प्रयोग किया है? संबंधों के मनोविज्ञान के ऊपर, संबंधों के मनोविज्ञान का प्रयोग किया। तो संबंधों के मनोविज्ञान का प्रयोग किसने किया है? फॉलेट सर ने। और मानवीय संबंध विचारधारा का प्रतिपादन किया है मेयो सर ने। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। आगे की कड़ी में चले दोस्तों, नाम आता है Oliver Oliver Sheldon. Oliver Sheldon दोस्तों बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन्होंने अपनी एक पुस्तक है उसका प्रतिपादन किया और पुस्तक का नाम है प्रबंध का दर्शन शास्त्र, मैनेजमेंट, प्रबंध का दर्शन शास्त्र, फिलोसॉफी ऑफ मैनेजमेंट, प्रबंध का दर्शन शास्त्र। इस पुस्तक का इन्होंने लेखन किया है, प्रबंध का दर्शन शास्त्र। किसने? शेल्डन महोदय ने। तो ये दोस्तों यहाँ से प्रश्न बन सकता है कि प्रबंध का दर्शन शास्त्र पुस्तक किनकी है, तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा, ये शेल्डन महोदय की है। कौन से युग के हैं ये? तो नव परंपरावादी युग के अंतर्गत होंगे, क्योंकि हम आज की वीडियो में नव परंपरावादी युग है वो पढ़ रहे हैं। ठीक है, इन्होंने, इनका जो आदर्श मोटो था वो था व्यक्ति पहले, जैसे एनएसएस का होता है ना, उसी प्रकार से हम सबके लिए सब हमारे लिए, उसी प्रकार से हैं व्यक्ति पहले। इन्होंने ऐसी मनो, ऐसी विचारधारा प्रकट की कि व्यक्ति पहले हैं। किसने कहा? ओलिवर शेल्डन सर ने। इन्होंने ये भी कहा कि मनुष्य, जो मनुष्य है उनके साथ में मानवीयता बरतनी चाहिए और व्यक्ति पहले हैं, इस प्रकार का इन्होंने सिद्धांत दिया। पर सबसे प्रमुख है इनका ये जो पुस्तक है इनकी प्रबंध का दर्शन शास्त्र, वो शेल्डन महोदय की पुस्तक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। फिर आता है Barnard sir, Chester Barnard. Chester Barnard है दोस्तों, मैं मेरे जो इम्पोर्टेंट नोट्स हैं उनके साथ ही आपको साझा कर रहा हूँ चीज़ें, और ये मेरे नोट्स काफ़ी काम आए हैं। और बर्नार्ड सर है, जो चेस्टर बर्नार्ड सर हैं, इन्होंने सामाजिक प्रणाली की विचारधारा रखी। किसकी? सामाजिक प्रणाली की विचारधारा, सामाजिक प्रणाली विचारधारा के जनक है ये। ठीक है दोस्तों, सामाजिक प्रणाली की विचारधारा के जनक है कौन है? चेस्टर बर्नार्ड। इस बात का आप ध्यान दिएगा। और अंत में आता है अब्राहम मैस्लो। अगर आप साइकोलॉजी पढ़ते होंगे, पढ़ते होंगे क्या पढ़ ही रहे हैं, तो मैस्लो सर ने जो बातें कही थी वो बातें यहाँ पर भी आ जाएगी। तो मैस्लो साहब ने कहा है यहाँ पे अभिप्रेरणा, तो अभिप्रेरणा की विचारधारा को यहाँ पे प्रतिपादित किया है। ठीक है दोस्तों, तो सीधी सी बात है, अभिप्रेरणा का सवाल तो यहाँ पे वो नहीं देंगे, इतने भोले वो नहीं है, क्योंकि जो चीज़ें टफ होती हैं वहाँ से प्रश्न बनता है। सरल चीज़ों का आजकल कोई प्रश्न नहीं बनता। राष्ट्रीय पक्षु, पक्ष, पशु कौन सा है, राष्ट्रीय पक्षी कौन सा, राजधानी कौन सी, ये वाले कभी बने ही नहीं है, है ना। हालांकि याद भी करने ज़रूरी है, जिस प्रकार से मरने के बाद में दाह संस्कार करना ज़रूरी है, उसी प्रकार से ये याद करने भी ज़रूरी है। तो अभिप्रेरणा का जो विचार है वो अब्राहम मैस्लो सर ने रखा। उन्होंने मानवीय आवश्यकताओं की पांच श्रेणियां बताई हैं, शारीरिक, सुरक्षात्मक, सामाजिक, स्वाभिमान और आत्मविकास। उन्होंने एक स्ट्रक्चर दिया था, है ना, पांच वाला, पांच श्रेणियों वाला, जो आपने साइकोलॉजी में पढ़ा होगा, ये वाला। और जो सबसे उच्च श्रेणी का है वो है आत्म, आत्मसम्मान। भाई आदमी को सबसे पहले, सबसे पहले तो सही है क्या चाहिए, शारीरिक सुरक्षा, और अंत में क्या चाहिए, आत्मसम्मान, सेल्फ रेस्पेक्ट, वो वाला चाहिए। तो इन्होंने पांच श्रेणियां बताई, एक, दो, तीन, चार और पाँच। ठीक है, तो इसका प्रतिपादन किया किसने किया है, मैस्लो साहब ने। ठीक है दोस्तों, नव परंपरावादी युग में इतना ही है। तो नव परंपरावादी युग है वो 1935 से 1950 तक चला। इसके अंतर्गत महत्वपूर्ण तीन बंदे ही हैं। एक तो मेयो सर, जिन्होंने हॉथर्न प्रयोगों का सर्वप्रथम विचार रखा और मानवीय संबंध की विचारधारा को इन्होंने प्रतिपादित किया। फिर आता है नाम मेरी पार्कर फॉलेट, इन्होंने संबंधों के मनोविज्ञान की विचारधारा को प्रतिपादित किया। फिर नाम आता है ओलिवर शेल्डन, इन्होंने प्रबंध का दर्शनशास्त्र करके इन्होंने एक पुस्तक लिखी। फिर नाम आता है चेस्टर बर्नार्ड, इन्होंने सामाजिक प्रणाली की विचारधारा को प्रतिपादित किया। और फिर नाम आता है अब्राहम मैस्लो, इन्होंने अभिप्रेरणा की विचारधारा को हमारे सामने रखा। अब दोस्तों है आधुनिक विचारधारा का युग, उसको हम अगली वीडियो में देखेंगे। उम्मीद करता हूं कि नव परंपरावादी जो युग है वो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और आ गया होगा। हंड्रेड परसेंट एक प्रश्न बनना यहाँ से निश्चित है, क्योंकि मैनेजमेंट के यूनिट नंबर एक से कम से कम चार से पाँच प्रश्न बनते हैं और हम टॉपिक वाइज अगर वीडियो बनाते हैं तो प्रत्येक वीडियो से एक प्रश्न बनने की संभावना या गुंजाइश रहती है। अगर पूरे यूनिट को ढंग से अगर पढ़ लें तो तीन से चार प्रश्न बनते हैं, यानी आठ या दस नंबर का ही मैटर होता है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, सिर्फ वीडियो देखना है, उसके अंदर लिखे हुए नोट्स को आपके अंदर सम्मिलित करना है और आराम से पढ़ना है। उम्मीद करता हूँ कि चालीस परसेंट की बाध्यता वाला जो सिस्टम है, अगर इस प्रकार से आप चलें तो आराम से पास कर पाएंगे। आप सभी भावी व्याख्याताओं को अग्रिम शुभकामनाएं। मैं Bharat Korana आज के लिए लेता हूँ विदा। शुक्रिया, शब्बा खैर।